गुड मॉर्निंग एंड नमस्कार मैं शिरकान चाहन आप सभी का ट्रेट टॉक के पॉरकास में स्वागत करता हूँ और कल के दिन में हमने इंडियन मार्केट्स में एक शांदार रैली देखी इवन दो हम लोग ने एक लोर ओपनिंग देखी थी मार्केट्स में मार्केट्स में इन सभी को क्रॉस करते हुए 18604 के लेवल्स को भी मार्केट ने क्रॉस किया 18604 ये मार्केट के लिए आल टाइम हाइस लेवल्स थे और ये लेवल्स क्रॉस करने के बाद मार्केट ने अन अ मन्तली बेसिस हायर टॉप हायर बॉट्टम की सिरिस एस्टाबलिश की है 19th October 2021 में हमने 18604 के लेवल्स देखे थे उसके बाद लगातार मार्केट में हमने एक करेक्टिव पैटन देखा इन फाक्ट इस करेक्टिव पैटन में मार्केट ने कई सारे सेक्टर्स को स्कैन करते हुए या रोटेशनल अक्टिविटी में कनवर्ट करते हुए इवेंच्यूली एक साल या तेरा मेने के बाद हम बूल सकते हैं कि वापस इनी लेवल्स को क्रॉस किया इस बार के जो लीडर से वो थे इस्पेशली बैंक स्टॉक्स कुछ एक एक फमसीजी स्टॉक्स आटो कांपनीज पी एस यो कांपनीज इन लोगों ने हमारे मार्केट को प्रीवेस आई के उपर क्रॉस करने में मदद की है और जो पिछले पिछली बार जब एटीं तादुन सिख जिरो फोर के लेवल्स आए थे तब मार्केट में कमोडिटीज मेटल्स आइटी कांपनीज इनका सहारा मिला था और इनी वज़े से मार्केट ने निव हाइस किये थे इस बार अगर आप देखे तो ये दोनों सेक्टर अंडर परफॉर्म कर रहे हैं तो एक बात क्लियर थी कि 2021 में जब मार्केट बड़ा था तब इन्फलेशन सेंसिटिव या इन्फलेशन रिलेटेड जो सेक्टर होते हैं वहाँ पर हमने बड़ी तेजी देखी दी और इस बार के मार्केट में हमने उन स्टॉक्स को देखा है कि जो इन्फलेशन डिफेंसिव स्टॉक्स है या सेक्टर से तो उसमें ब या कम तरत आई है जिसकी वजह से auto companies में हमने अच्छी खासी तेज़ी देखी capital goods infra companies में अच्छी तेज़ी देखी और इनी वजह से market में previous आई को cross किया है broader formation में यही indicate करता है कि buy on dips की strategy रखे already हम लोगों ने 18604 के levels देखे हैं तो अभी 18300 से लेकर 400 के range में अगर कोई भी reversal अगर पैटन बनता है तो उस reversal पैटन के वैसेस पे long positions बनाए जा सकती है तब तक हमें लगता है कि इस market में आप stock specific view रखे और focus में BFSI के साथ साथ कुछ IT companies को भी रखे capital goods और infra companies में भी हमें लगता है कि stock specific view के साथ अगर आप काम करोगी तो वहां पर भी अच्छे खासी तेजी देखने मिल सकती है इसके अलावा bank nifty में 42,500 42,000 के करीब बढ़िया support है 43,000 43,500 में बड़ा resistance है कुछ हमने profit booking देखी है bank stocks में और इसी वज़े से में लगता है कि bank stocks में especially आप selective view रखिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप सभी से में आज के लिए विदा लेता हूँ और आप सभी के लिए आज का दिन मंगल में है रहे धन्यवाद